Hello everyone, welcome to vocational education. आज वीड मैनेजमेंट के इस एपिसोड में हम बात करेंगे preventive and cultural methods of weed control की। जैसा कि हमने हमारे प्रीवियस वीडियो में बात की थी कि वीड्स को हम दो तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं। फर्स्ट इज़ इनडायरेक्ट मेथड, जिसे हम प्रिवेंटिव मेथड भी बोलते हैं, and second is direct method, जिसे हम क्यूरेटिव मेथड भी बोलते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, इसमें इंटीग्रेटेड वीड मैनेजमेंट के डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स दिए गए हैं जिससे हम वीड्स को कंट्रोल कर सकते हैं। इसमें कुछ मेथड्स को दर्शाया गया है, जो ग्रीन कलर में हाईलाइट किए गए हैं वो इनडायरेक्ट मेथड है, यानी कि प्रिवेंटिव मेथड्स, और जिन मेथड्स को रेड कलर में हाईलाइट किया गया है वो है क्यूरेटिव मेथड या फिर डायरेक्ट मेथड्स। इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रिवेंटिव मेथड्स की, यानी कि इनडायरेक्ट मेथड्स की। प्रिवेंटिव weed control का मतलब है हमें कुछ ऐसे तरीकों का इस्तेमाल करना है ताकि हम खरपतवार को अपने खेत में स्थापित होने से रोक सके। तो हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि कौन-कौन से वो तरीके हो सकते हैं जिनसे हम खरपतवार को स्थापित होने से रोक सकते हैं। तो सबसे पहले है sowing of weed free clean seed, यानी हमें बिजाई के लिए एकदम साफ बीजों का इस्तेमाल करना है। जैसा कि आप पिक्चर्स में देख पा रहे हैं, स्क्रीन पे आपको दो पिक्चर्स दिखाई दे रही है। फर्स्ट जो पिक्चर है उसमें जो बीज दिखाया गया है वो एकदम क्लीन है, जबकि सेकंड पिक्चर में जो सीड है उसमें कुछ मिलावट है। तो हमें बिजाई से पहले ये ध्यान देना है कि हमारा जो बीज है वो एकदम से साफ़ हो, उसमें कोई भी तरह की मिलावट नहीं होनी चाहिए। और अगर हम मिलावट वाला बीज इस्तेमाल करेंगे बिजाई के लिए तो हमारे खेतों में कुछ अवांछित पौधे उगाएंगे और खरपतवार को स्थापित ना होने देने का हमारा मकसद फेल हो जाएगा। नेक्स्ट प्रिवेंटिव मेथड है यूज़ ऑफ क्लीन इम्प्लीमेंट्स, यानी कि हम जब भी खेतों में काम करें हम साफ़ सुथरे औजारों का इस्तेमाल करें। कहने का मतलब है जब भी हम किसी औज़ार से एक खेत में काम कर रहे हैं तो उन्हीं औज़ारों को दूसरे खेत में ले जाने से पहले हमें उन्हें अच्छी तरह से साफ़ कर लेना चाहिए, क्योंकि इस बात की संभावना काफ़ी बनी रहती है कि हम औज़ारों के माध्यम से खरपतवार के बीज या कोई बीमारी दूसरे अन्य किसी खेत में लेकर जा सकते हैं जहां पर उसका संक्रमण नहीं होता है। जैसा कि आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, इस मशीन को हमने किसी खेत में इस्तेमाल किया और इसमें साथ ही कुछ पौधे के जो भाग हैं वो साथ में आ गए हैं। अगर हम इस मशीन को इसी स्थिति में हम दूसरे खेत में इस्तेमाल करते हैं तो हो सकता है कहीं ना कहीं हम खरपतवार को दूसरे खेत में फैलने में मदद कर रहे हैं, जिसका सीधा मतलब है कि हम खरपतवार को प्रिवेंट करने में असफल रहे। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट प्रिवेंटिव मेथड की, जो है removal of weeds along canal and irrigation channels. यानी कि जो हमारी सिंचाई की नहरें हैं या सिंचाई के जो स्रोत है, हमें उन्हें साफ़ रखना होगा। हमें ध्यान रखना होगा कि उनके इर्द गिर्द कोई भी खरपतवार के पौधे ना उग पाएँ, क्योंकि अगर ऐसा है तो हो सकता है पानी के ज़रिए खरपतवार के बीज हमारे खेतों तक पहुँच पाएँ। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट प्रिवेंटिव मेथड की, जो है avoiding passing of cattle from weed infested area. यानी हमें हमारे मवेशियों को या पशुओं को खरपतवार से ग्रसित इलाकों में जाने से रोकना होगा। जैसा कि आप पिक्चर्स में देख पा रहे हैं, जो एनिमल्स हैं वो वीड के सीड्स को अपने साथ कैरी कर सकते हैं और दूसरे एरिया में उसे फैला सकते हैं। अब नेक्स्ट मेथड है use of well rotten manure. यानी कि हम जब भी खेतों में खाद का इस्तेमाल करें वो अच्छे से सड़ा गला होना चाहिए, क्योंकि अगर ऐसा नहीं है तो उसमें खरपतवार के जो बीज है वो उग सकते हैं और हमारी फील्ड को जो है वो कंटेमिनेट कर सकते हैं। ये weed control के कुछ प्रिवेंटिव measures थे जिनके बारे में अभी हमने बात की। अब हम बात करेंगे cultural method of weed control की। कल्चरल मेथड्स का मतलब है कि हमें कुछ ऐसे मेथड्स का इस्तेमाल करना है जिससे हम खेत की स्थिति को ऐसे बनाए रखें जिससे हम खरपतवारों को एस्टेब्लिश होने से रोक सकें और उनके स्प्रेड को रोक सकें। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं उन टेक्निक्स के बारे में जिससे हम हमारी फील्ड की कंडीशंस को बदल सकते हैं और खरपतवारों के लिए उन्हें अनफेवरेबल बना सकते हैं। तो सबसे पहली टेक्निक है Tillage यानी कि जुताई। जुताई का मतलब होता है मिट्टी को उलट पलट करना। भूमि की जुताई करके हम जो भूमि में खरपतवार हैं और जो उनके बीज हैं उनको पलट कर बाहर एक्सपोज कर सकते हैं, जिसकी वजह से वो सूरज की रोशनी के संपर्क में आते हैं और सूख जाते हैं। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट कल्चरल प्रैक्टिस की, जिसका नाम है mulching. Mulching का मतलब होता है पलवार बिछाना। Mulching का मतलब होता है भूमि को किसी चीज़ से ढकना, जिसके लिए हम सूखी घास, पत्तियों का और प्लास्टिक शीट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। Mulching से क्या होता है, जो soil है उस पर एक कवर लगा रहता है, या तो घास का या प्लास्टिक का या किसी भी और चीज़ का, जिसकी वजह से जो खरपतवार के बीज हमारी soil में हैं उन तक लाइट नहीं पहुंच पाती और वो जर्मिनेट नहीं कर पाते। और इस कल्चरल प्रैक्टिस के थ्रू हम वीड्स को काफ़ी हद तक कंट्रोल कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट कल्चरल प्रैक्टिस की, जो है क्रॉप rotation यानी कि फसल चक्रीकरण। क्रॉप rotation को हम स्क्रीन पे दी गई पिक्चर के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। क्रॉप rotation का मतलब है एक निश्चित क्षेत्र में अलग अलग फसलों को एक तय क्रम अनुसार और तय अंतराल के लिए लगाना। जैसा कि हम पिक्चर में देख पा रहे हैं, पहले साल में हमने बेड वन में टमाटो लगाया और दूसरे साल में हमने बेड वन में कैरेट लगाया और थर्ड ईयर में हमने बेड वन में लेग्यूम्स यानी कि दालों को लगाया। इसमें हमने अलग अलग फ़सलों को लगाया है और फिर आप तीसरी साल के बाद ये सारी चीज़ें रिपीट करेंगे। मतलब फोर्थ ईयर में हम जो हमने पहली साल में क्रॉप लगाई थी, हम फिर से उसी क्रॉप को लगाएँगे एंड सो ऑन। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट कल्चरल प्रैक्टिस की, वो है soil Solarization यानी मृदा सौरकरण। soil Solarization मिट्टी को कीटाणु रहित करने की एक हाइड्रोथर्मल प्रक्रिया है। इस प्रक्रिया के लिए हम सबसे पहले मिट्टी को इकट्ठा करेंगे और उसको हल्का सा मॉइस्ट करेंगे और उसके बाद उसे बहुत अच्छी तरह से प्लास्टिक शीट से कवर कर देंगे ताकि उससे हीट जो है वो बाहर ना जाए और फिर हम उसे एज सच कुछ हफ्तों के लिए छोड़ देंगे। इससे क्या होगा कि soil का टेम्परेचर बढ़ेगा और उसमें जो भी रोगाणु हैं और जो भी कुछ वीड के सीड्स हैं वो डेसिकेट हो जाएँगे, सूख जाएँगे और उसके कारण वो मर जाएँगे और जिससे हम वीड को इजीली कंट्रोल कर पाएँगे। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट कल्चरल प्रैक्टिस की, जो है stale seed bed technique, जिसे हम फॉल्स सीड बेड टेक्निक भी बोलते हैं। इसमें हम क्या करते हैं कि एक सीड बेड तैयार कर देते हैं, यानी कि एक नर्सरी तैयार कर लेंगे। इसमें हम सीड को सो नहीं करेंगे, अभी हम बिजाई नहीं करेंगे और उसमें जो भी वीड के सीड्स हैं उन्हें हम जर्मिनेट होने देंगे और उसके बाद जैसे ही वो जर्मिनेट हो जाते हैं हम उन्हें डिस्ट्रॉय कर देंगे। इससे क्या होगा कि जो वीड के सीड्स हमारे फील्ड में प्रेजेंट थे वो ऑलरेडी जर्मिनेट कर चुके हैं और हमने उन्हें एलिमिनेट भी कर दिया है, तो अब वो हमारी क्रॉप के लिए कोई थ्रेट पोज नहीं करेंगे। तो इस तरीके से हमने वीड को कंट्रोल कर लिया। तो ये weed control के कुछ कल्चरल मेथड्स थे जो प्रिवेंटिव measures के अंडर आते हैं। अगर आप इन मेथड्स के बारे में किसी भी एक मेथड के बारे में डिटेल में कोई इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं उसके बारे में एक डिटेल्ड वीडियो बनाऊंगी। इस वीडियो में मैंने काफ़ी ब्रीफ में प्रिवेंटिव measures को कवर किया है। आपको कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए and please subscribe to the channel. And thank you very much इस वीडियो में बने रहने के लिए। Thank you.